फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक स्क्वायरिश फॉर्म में नजर आ रही है, कुछ इस तरह की हथेली जो इंडिकेट करती है काफी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को, और साथ ही साथ यहाँ पर इनकी जो नेचर है काफी स्पष्टवादी भी नजर आ रही है। आप देख सकते हैं फिंगर्स की थिकनेस काफी अच्छी है और फिंगर्स थोड़ी गांठदार नजर आ रही हैं, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति स्पष्टवादी नेचर के होते हैं और जो भी बात इनके मन में होती है वो सीधा दूसरे के मुंह पर कह देते हैं। कुछ इस तरह की नेचर रहती है और फिंगर्स आगे से थोड़ी सी पॉइंटेड होती हुई, जैसे आप देख सकते हैं फिंगर्स आगे थोड़ी सी पॉइंटेड है, जिस वजह से थोड़ी एनालिटिक टाइप की पर्सनैलिटी भी इनकी रहने वाली है। और आप देख सकते हैं फिंगर्स लेंथ में यहाँ पर अच्छी हैं। इनकी जो बृहस्पति फिंगर है उसकी लेंथ लगभग सूर्य फिंगर के इक्वल पहुंचती हुई, जो यहाँ पर इंडिकेट करती है कि काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज इनके भीतर रहेंगी और इवन क्रिएटिविटी भी इनके अंदर काफी अच्छी रहने वाली है। शनि फिंगर की लेंथ यहाँ पर काफी स्ट्रांग है, आप देख सकते हैं बिल्कुल स्ट्रेट शनि फिंगर, थिक है फिंगर, जो इंडिकेट करती है काफी अच्छी एनर्जी और स्टैमिना को और हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और जो इनकी बुध फिंगर है, मरकरी फिंगर, थोड़ी सी लो सेट हो रही है यहाँ से और इवन साइज में यहाँ पर सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंस से नीचे रह रही है, जिस वजह से थोड़ी शाई नेचर रहने के चांसेस रहेंगे, इंट्रोवर्ट टाइप की नेचर रहने के चांसेस भी रहेंगे। फिंगर्स के ऊपर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं आप देख सकते हैं, बिल्कुल क्लियर इस तरह की रेखाएं लगभग इनके सभी फिंगर्स के बेस फैलेंजेस के ऊपर नजर आ रही हैं, जिसकी वजह से एक फ्रेंडली टाइप की नेचर रहेगी, लेकिन स्पष्टवादी नेचर भी रहने वाली है। और आप देख सकते हैं कुछ आड़ी रेखाएं भी इनकी फिंगर्स के ऊपर मौजूद हैं, जिसकी वजह से थोड़ी सी अग्रेसिव नेचर जिसको हम कह सकते हैं। आप देख सकते हैं कुछ ऐसी रेखाएं जिसकी वजह से अग्रेशन थोड़ा सा व्यक्ति के भीतर ज्यादा रहता है, स्वभाव जो है थोड़ा गुस्से वाला रहता है, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति अपने खास फ्रेंड्स के साथ और रिलेटिव्स के साथ भी मनमुटाव कर बैठते हैं। तो ओवरऑल थिकनेस अच्छी है, जिसकी वजह से एनर्जी और स्टैमिना भरपूर रहने वाला है इनके अंदर। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को और इनकी रेखाओं को।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है, जिसमें इनके तीनों माउंट्स, बृहस्पति माउंट, शनि माउंट और सूर्य माउंट, तीनों हाई सेट हैं और मरकरी माउंट यहाँ पर थोड़ा सा लो सेट होता हुआ नजर आ रहा है, जिसकी वजह से शाइनेस आ जाती है स्वभाव में। लेकिन मरकरी माउंट ओवरऑल प्रोमिनेंट है, क्योंकि मरकरी माउंट के ऊपर यहाँ पर खड़ी रेखाएँ भी नजर आ रही हैं और मरकरी माउंट उभरा हुआ भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब देख सकते हैं यह जो एरिया है इनका, यह उभरा हुआ है, जो एक अच्छी पोजीशन है। और उसके बाद यहाँ पर आपको नजर आएगा काफी सारी खड़ी रेखाएँ जो एक सिंपैथेटिक टाइप की नेचर व्यक्ति को देती हैं और ऐसे व्यक्ति के अंदर दूसरों की हेल्प करने की कैपेबिलिटी भी रहती है और कम्युनिकेशन स्किल्स को एनहेंस करती हैं ऐसी रेखाएँ जो मरकरी माउंट के ऊपर सीधी रेखाएँ हैं। और अगर ये रेखाएँ 6 से 7 रेखाएँ हो तो व्यक्ति मेडिकल फील्ड में भी जा सकता है, लेकिन यहाँ पर ये 4 रेखाएँ हैं जिसका इनके ऊपर काफी अच्छा प्रभाव रहेगा। आगे आप देख सकते हैं इन रेखाओं के बाद यहाँ पर हल्की मरकरी लाइन है, बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है। इस रेखा का डीप कट होना बहुत जरूरी है। अगर ये रेखा डीप कट रहे तो बहुत अच्छे बेनिफिट रहते हैं, अदरवाइज अगर थोड़ी ब्रोकन हो या वीक लाइन हो तो डाइजेस्टिव सिस्टम में दिक्कतें आने के चांसेस रहते हैं। और इस वीक लाइन की वजह से यहाँ पर मनी ट्रायंगल भी कंप्लीट नहीं हो पा रहा, क्योंकि एक कंप्लीट मनी ट्रायंगल के लिए यह 3 रेखाएँ चाहिए होती हैं जो डीप कट हो और पूरा मनी ट्रायंगल बंद हो। तो मनी ट्रायंगल का खुला होना यहाँ पर इंडिकेट करता है ओवर एक्सपेंसेस को, और पैसा जो है ऐसे व्यक्ति के पास आता अच्छा है लेकिन रुक नहीं पाता, क्योंकि मनी ट्रायंगल यहाँ से एक साइड से खुला हुआ नजर आ रहा है। और आप देख सकते हैं इनका जो सूर्य माउंट है यहाँ पर काफी अच्छा नजर आ रहा है। सूर्य माउंट के ऊपर सूर्य रेखा यहाँ पर इस तरह की सूर्य रेखा नजर आ रही है। बहुत ज्यादा उभरा हुआ सूर्य माउंट नहीं है, लेकिन इस ये एक डीप कट लाइन का होना इन्हें ओल्ड एज में काफी अच्छे बेनिफिट्स दे सकता है और काफी अच्छी रिकॉग्निशन इनकी सोसाइटी में बन सकती है। और अगर इनके भीतर कोई क्रिएटिविटी है तो उस क्रिएटिविटी का इनको यूज जरूर करना चाहिए, क्योंकि अगर किसी क्रिएटिव फील्ड में ऐसा व्यक्ति जाता है जिनके हाथ में सूर्य रेखा होती है तो उसको काफी अच्छी रिकॉग्निशन जरूर मिलती है सोसाइटी में। और आप देख सकते हैं जो शनि माउंट है यहाँ पर दबता हुआ नजर आ रहा है। शनि माउंट थोड़ा सा वीक है। यह एरिया अगर उभरा हुआ हो तो व्यक्ति की लाइफ में बहुत कंफर्ट्स रहते हैं, और इसके साथ साथ अगर शनि रेखा मौजूद हो तो और भी ज्यादा अच्छा माना जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं शनि रेखा यहाँ पर मौजूद है और हथेली के मिडिल तक ही शनि रेखा इनके हाथ में पहुँच पा रही है।
ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा आपको इस रेखा को। यह रेखा हथेली के बेस से शुरू हो रही है और लगभग यहाँ तक, उसके बाद थोड़ी डिस्टेंस आ रहा है और उसके बाद यह रेखा आगे इस तरह से कंटिन्यू हो रही है। बीच में जो गैप है यह 36 और 37 के आसपास की एज में नजर आ रहा है, तो कुछ हार्डशिप्स रह सकती हैं। यहाँ पर फाइनेंशियल्स से रिलेटेड कुछ दिक्कतों का इन्हें सामना भी करना पड़ सकता है 35 से लेकर 38 की एज तक। उसके बाद ये रेखा आगे से कंटिन्यू हो रही है, जो यहाँ पर इन्हें काफी अच्छे बेनिफिट्स देने वाली है। और ओवरऑल थोड़ा हार्डवर्क लाइफ में रहने वाला है, क्योंकि बहुत स्ट्रॉन्ग शनि रेखा मौजूद नहीं है और इवन शनि माउंट यहाँ पर दब रहा है, जो इंडिकेट करता है कि लाइफ में काफी मेहनत व्यक्ति को करनी पड़ती है। आगे देखते हैं गुरु माउंट को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गुरु माउंट इनका बहुत अच्छा है। उभरा हुआ गुरु माउंट व्यक्ति को काफी अच्छी नॉलेज देता है, स्पिरिचुअलिटी रहती है, ऐसे व्यक्ति काफी रिलीजियस होते हैं और इनकी जो गुरु फिंगर है वो भी अच्छी लेंथ में है, जिसकी वजह से फैमिली की तरफ से व्यक्ति को सुख मिलते हैं, लाइफ में धन की कमी नहीं होती। थोड़े अप्स एंड डाउन्स हो सकती हैं, जैसे यहाँ पर इनकी भाग्य रेखा थोड़ी सी वीक हो रही है बीच में आकर, अदरवाइज अच्छा बृहस्पति माउंट व्यक्ति को हर तरह की खुशियां देता है। तो यहाँ पर बृहस्पति माउंट इनका काफी अच्छा और बृहस्पति फिंगर की लेंथ भी यहाँ पर काफी अच्छी दिखाई दे रही है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके बाकी के माउंट्स को, जैसे शुक्र माउंट और चंद्र माउंट अभी पेंडिंग है, और चेक करते हैं इनकी सभी रेखाओं को। तो आप देख सकते हैं हार्ट लाइन यहाँ पर बिल्कुल स्ट्रेट नजर आ रही है, बिल्कुल सीधी हार्ट की लाइन व्यक्ति को प्रैक्टिकल बनाती है और ऐसे व्यक्ति थोड़े मटीरियलिस्टिक हो सकते हैं जब बिल्कुल हार्ट की लाइन सीधी हो। लेकिन यहाँ पर साथ ही साथ एक असिस्टेंट लाइन और चल रही है, आप देख सकते हैं इस तरह की रेखा जो ऊपर की तरफ चल रही है, यह रेखा व्यक्ति को इमोशनल बनाती है। तो अगर यही रेखा हार्ट की लाइन ही कर्व के साथ मुड़ जाए तो व्यक्ति की पर्सनैलिटी इमोशनल हो जाती है। लेकिन यहाँ पर स्ट्रेट जो लाइन है इनके हाथ में हार्ट की, वो इन्हें मटीरियलिस्टिक अप्रोच देगी, लेकिन हर समय मटीरियलिस्टिक नहीं रह पाएंगे क्योंकि दूसरी ब्रांच यहाँ पर साथ ही मौजूद है, जिसकी वजह से थोड़ी केयरिंग और इमोशनल नेचर एट टाइम्स इनके अंदर आ सकती है। और ओवरऑल अगर देखा जाए तो इमोशनल सेटबैक्स मिलने के चांसेस रहेंगे इनकी लाइफ में, क्योंकि कुछ इस तरह की रेखाएं जो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे की तरफ चलती हुई जो हल्की रेखाएं हैं, यह थोड़ा सा प्रभावित करती हैं और इवन हार्ट की फंक्शनैलिटी में भी थोड़ा सा प्रभाव इन रेखाओं का पड़ता है। जैसे ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम है, अगर ऐसी रेखाएं नीचे की तरफ चलती हुई नजर आए तो ऐसी दिक्कतें भी व्यक्ति की लाइफ में आ सकती हैं। तो चलिए आगे देखते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड को।
माइंड की लाइन में यहाँ पर एक आइलैंड की फॉर्मेशन आप देख सकते हैं, इस एरिया में एक आइलैंड बन रहा है जो यहाँ पर इंडिकेट करता है थोड़े तनाव को, और इसी तरह का एक आइलैंड यहाँ पर आगे भी बनता हुआ। तो दो आइलैंड्स की फॉर्मेशन होना यहाँ पर माइंड को थोड़ा सा कमजोर कर रही हैं, जो यहाँ पर थोड़ी स्ट्रेस को इंडिकेट करती है, मानसिक तनाव जैसी दिक्कतें लाइफ में रहती हैं। इस तरह के आइलैंड्स जब हाथ पे बनते हैं और आप देख सकते हैं, और इनका जो चंद्र एरिया है, अगर इसको इसके ऊपर भी गौर करें तो आपको बहुत सारी रेखाएं इस एरिया के ऊपर नजर आएंगी। इस तरह की छोटी-छोटी रेखाएं ओवर इमेजिनेशन तो व्यक्ति को देती हैं, ट्रैवलिंग भी रहती है, लेकिन एंजाइटी जैसी प्रॉब्लम का व्यक्ति को सामना करना पड़ता है। तो यहाँ पर दो इंडिकेशंस आ रही हैं, एक तो माइंड की लाइन पे बनने वाले आइलैंड्स और दूसरा चंद्र एरिया के ऊपर बहुत सारी रेखाएं, तो थोड़ी सी दिक्कत इनको लाइफ में इस तरह की रह सकती है। अदरवाइज माइंड इनका शार्प रहने वाला है, क्योंकि हम इस लाइन की शेप देखें तो बिल्कुल स्ट्रेट और ऊपर की तरफ थोड़ी सी ये रेखा मुड़ती हुई भी, और जब भी माइंड की लाइन की कोई ब्रांच या माइंड की लाइन खुद ब खुद मरकरी माइंड माउंट की तरफ मुड़े तो ऐसे व्यक्ति की याददाश्त अच्छी रहती है और ऐसे व्यक्ति काफी क्लेवर माइंडेड भी होते हैं। लाइफ लाइन के अंदर भी यहाँ पर थोड़ा सा शिफ्ट आता हुआ दिखाई दे रहा है। आप देख सकते हैं लाइफ लाइन यहाँ से शुरू होती हुई और आगे यह कुछ इस तरह से चलती हुई, बीच में शिफ्ट है और कुछ इसी तरह की फॉर्मेशन यहाँ पर आइलैंड की आती है जो इंडिकेट करती है कि चाइल्डहुड जो है यहाँ पर थोड़ा सा ट्रबलसम रहा होगा, क्योंकि जब भी माइंड की लाइन और लाइफ की लाइन दोनों में कोई इस तरह की इंडिकेशंस नजर आए तो वो इंडिकेट करती है कुछ प्रॉब्लम्स रिलेटेड उस एज में। जैसे यहाँ पर सेवनटीन से एटीन के आसपास की एज में कुछ इस तरह की दिक्कतें यहाँ पर दिखाई दे रही हैं इनकी लाइफ लाइन और माइंड की लाइन से। लेकिन अगर आगे की एज को देखा जाए तो काफी स्ट्रांग लाइन है और एज जो है 75 से ज्यादा ही रहने के चांसेस है, यहाँ तक इनकी लाइन की लंबाई पहुंच रही है। एक अच्छी और लंबी एज को यह एंजॉय कर पाएंगे। और अगर यहाँ पर देखा जाए तो मंगल रेखा अंदर की तरफ मौजूद है जो यहाँ पर स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती हुई, और इवन यहाँ पर जो थोड़ी सी दिक्कत नजर आ रही है शिफ्ट में, ओवरलैपिंग में, उसको भी इस तरह की मंगल रेखा होने की वजह से उससे भी बचाव रहता है, स्ट्रेंथ लाइफ लाइन को मिल पाती है। तो यहाँ पर इनके शुक्र एरिया को अगर देखा जाए तो शुक्र एरिया काफी अच्छा है, बहुत ज्यादा उभरा हुआ भी नहीं है और बहुत ज्यादा यहाँ पर वरी लाइंस भी मौजूद नहीं है, कुछ हल्की वरी लाइंस हैं जिसकी वजह से थोड़ी वरीज लाइफ में रहती हैं फैमिली की तरफ से, लेकिन बहुत ज्यादा नेगेटिव लाइंस यहाँ पर नहीं है, जिस वजह से हर तरह की सुविधाएं, हर तरह की कंफर्ट्स इन्हें लाइफ में मिलने वाली हैं। और मून एरिया जैसे मैं ऑलरेडी बता चुका हूं थोड़ा सा अफ्लिक्ट हो रहा है। मून एरिया के ऊपर इस तरह की रेखाएं होना जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐसी रेखाएं अपवर्ड जाने वाली या आड़ी रेखाएं होना ज्यादा अच्छा और शुभ नहीं माना जाता। ट्रैवलिंग के चांसेस बढ़ जाते हैं लाइफ में, लेकिन ज्यादा रेखाएं मून एरिया के ऊपर व्यक्ति को मानसिक तनाव, एंजाइटी, ट्रबल्स ऐसी दिक्कतें जरूर देती हैं। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।